नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा global liveability index के बारे में। दुनिया में रहने के लिए सबसे बेस्ट शहर कौन सा है, इसको आंकने के लिए एक इंडेक्स बनाया गया है economist intelligence unit के द्वारा, और ये इंडेक्स अभी हाल ही में जारी हुआ है 2021 साल के लिए। इस रैंकिंग में न्यूजीलैंड का ऑकलैंड शहर नंबर वन पर आया है और दूसरे स्थान पर है जापान का ओसाका शहर। लेकिन बाकी के टॉप टेन सिटीज को अगर हम देखें तो इस बार एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है। क्या बदलाव है और वो क्यों आया है, इसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। भारत की तरफ से क्या रैंकिंग्स होती हैं, भारत किस तरह से अपने शहरों को आंकता है, ये भी मैं आपको बताऊंगा इस लेक्चर में। अगर आप मुझसे Unacademy ऐप पर जुड़ना चाहते हैं तो इस आईडी पर मुझे वहां फॉलो कर सकते हैं। मेरे Plus Course या कल होने वाली स्पेशल क्लासेस की अपडेट्स आपको यहां पर प्राप्त हो जाएंगी। अन्य सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर Mahipal Rathore is my handle. इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। Unacademy के सब्सक्रिप्शन पर इस वक्त 35% डिस्काउंट ऑनगोइंग है और इसके बारे में आपको मैं ज्यादा जानकारी दूंगा लेक्चर के अंत में। most livable cities की ये जो रैंकिंग है इसको जारी करता है economist intelligence unit. ये इकोनॉमिस्ट मैगजीन का एक पार्ट है। इकोनॉमिस्ट एक यूके बेस्ड मैगजीन है, काफी पुरानी और फेमस मैगजीन है। उसके द्वारा ये हर साल रैंकिंग जारी करी जाती है। इसको कहा जाता है liveability index. न्यूजीलैंड का ऑकलैंड शहर इस रैंकिंग में नंबर वन पर है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये रिपोर्ट बताती है कि कोविड नाइनटीन को रोकने के लिए जिस प्रकार के कदम उठाए थे न्यूजीलैंड सरकार ने और खास करके वहां के शहरों ने, उसके कारण ये शहर टॉप पर आया है। और केवल ऑकलैंड ही नहीं, आप देखेंगे कि दूसरे भी कई सारे सिटीज हैं जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड देश के हैं, वो टॉप पर आए हैं। उसके पीछे मेन रीजन यही है कि इन्होंने कोविड नाइनटीन को काफी हद तक कंट्रोल किया था। अब ये रैंकिंग जो है इसके लिए सर्वे होता है फरवरी और मार्च के महीने के बीच में। तो उस समय ये जो सिटीज हैं ये काफी सेफ थे compare to the other cities of the world. और यूरोप में उस समय एक सेकेंड वेव चल रही थी और यूरोपियन सिटीज इसी कारण से इस बार रैंकिंग में थोड़े से पीछे हैं। इस इंडेक्स को तैयार करने के लिए टोटल 30 फैक्टर्स को जांचा जाता है, 30 फैक्टर्स पर मार्क्स दिए जाते हैं शहरों को, और ये 30 फैक्टर ब्रॉडली 5 कैटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला स्टेबिलिटी, यानी शहर में स्थिरता कितनी है, ऐसा तो नहीं कि रोज बम गिर रहे हैं, सीरिया डमास्कस की तरह सिविल वॉर चल रहा है, वो वाले फैक्टर इसमें आ जाते हैं। हेल्थ केयर कैसा है शहर का, कोविड नाइनटीन के दौरान वहां पर हॉस्पिटल्स में फैसिलिटीज थी या नहीं थी, कल्चर कैसा है शहर का, एनवायरमेंट कैसा है, एजुकेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर। ये 5 कैटेगरीज हैं और टोटल इनमें 30 फैक्टर्स हैं। अगर आप इन सभी फैक्टर्स को पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप इन्हें पढ़ सकते हैं। मैंने कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर दिखा रखा है कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं। अब इस रैंकिंग में पैंडेमिक का क्या इंपैक्ट पड़ा है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखो, पैंडेमिक के कारण शहरों में दो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर थे। पहला कि वहां के हेल्थ केयर रिसोर्सेज पर कितना लोड आया, कितना स्ट्रेस आया, हॉस्पिटल्स में जगह थी नहीं थी, ऑक्सीजन था नहीं था, तो इस तरह की चीजें इस रैंकिंग में देखी गई हैं। और दूसरा, शहरों में रिस्ट्रिक्शंस कितने थे, जैसे कि sporting events, theatre, music concert, restaurant, school, क्या ये सब खुले थे, बंद थे। इसके बेसिस पर रैंकिंग में इस बार काफी इंपैक्ट आया है, क्योंकि ये दोनों ही चीजें पैंडेमिक के कारण, कोविड नाइनटीन के कारण इंपैक्ट हुई हैं। तो अगर आप टॉप टेन सिटीज देखेंगे तो इनमें ज्यादातर शहर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के हैं। अब ये दोनों ही देश जो हैं ये एक प्रकार से आइलैंड है, द्वीप है बड़े-बड़े, और इनमें आना जाना अगर आप रोक दो, हवाई जहाज़ों को बंद कर दो, तो कोई भी आ जा नहीं सकता, और इसीलिए इन्होंने अपने कोविड नाइनटीन केसेस को काफी अच्छे से कंट्रोल भी कर लिया था। तो आप नंबर वन सिटी देखेंगे तो वो था ऑकलैंड न्यूजीलैंड, दूसरे स्थान पर था ओसाका जापान, तीसरे पर एडिलेड ऑस्ट्रेलिया, चौथे पर Wellington New Zealand, Tokyo Japan, Perth Australia. ये दो शहर स्विट्जरलैंड के हैं, ज्यूरिख और जनीवा, और फिर से मेलबर्न और ब्रिस्बेन, ये ऑस्ट्रेलिया है। तो चार शहर ऑस्ट्रेलिया के हैं, ये याद रखिएगा। टॉप टेन में से चार शहर ऑस्ट्रेलिया के हैं, दो न्यूजीलैंड के, दो जापान के और दो स्विट्जरलैंड के। तो अगर कभी सवाल आता है कि मोस्ट लिवेबल सिटीज में टॉप टेन में मैक्सिमम शहर किस देश के हैं, तो आपको याद रखना है कि ये है ऑस्ट्रेलिया। और नंबर वन और नंबर टू सिटी कम से कम याद रखना, ऑकलैंड और ओसाका। अब आ जाओ लिस्ट के अंत में, लीस्ट लिवेबल सिटी दुनिया के कौन से हैं। रहने के लिए सबसे खराब शहर डमास्कस है, सीरिया का कैपिटल। उसके पीछे कारण ये है कि वहां पर गृह युद्ध चल रहा है दस साल से, तो वो स्टेबिलिटी वाले फैक्टर में उसमें रैंकिंग उसकी बहुत खराब रहती है। तो डमास्कस लगभग कई सालों से लास्ट पे ही आ रहा है, तो डमास्कस लास्ट है, वन फोर्टी इसकी रैंक है। फिर उसके बाद वन थर्टी नाइन पे है लागोस नाइजीरिया, फिर Port Moresby Papua New Guinea, Dhaka Bangladesh, Algiers, Tripoli, Karachi Pakistan और जिम्बाब्वे, कैमरून वाले अन्य शहर। अब ये सब आपको याद रखने जरूरी नहीं है, आप बस इतना याद रख लेना कि डमास्कस जो है वो इस लिस्ट में लास्ट आया है, इतना याद रख लोगे काम चल जाएगा। अब आते हैं कोविड नाइनटीन के इंपैक्ट पर। तो देखो टॉप टेन सिटीज के अंदर इस बार बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। पिछले तीन सालों से वियना नंबर वन पर आ रहा था, ऑस्ट्रिया का जो कैपिटल है, लेकिन इस बार वियना टॉप टेन में भी नहीं है। और ओवरऑल सारे यूरोपियन शहरों की रैंकिंग काफी गिर गई है, क्योंकि जब ये सर्वे हुआ था फरवरी मार्च के महीने में, तो उस समय यूरोप के ज्यादातर शहर या लॉकडाउन में थे या फिर वहां पर केसेस बढ़ रहे थे, तो इसीलिए यूरोप के ज्यादातर शहरों में रैंकिंग नीचे गई है और यूएस के जो शहर है उनकी रैंकिंग ऊपर आई है। तो यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन देशों की शहरों की रैंकिंग ऊपर आई है और यूरोप के जो शहर हैं वो नीचे गए हैं। पिछले कई सालों का टॉपर वियना इस बार ट्वेल्थ पोजीशन पर है। इनफैक्ट वियना टॉप टेन से बाहर शायद पहली बार ही हुआ है, इसके पहले कभी टॉप टेन के बाहर नहीं गया था। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और जापान जैसे देश जो रिलेटिवली ओपन रहे थे, इतने स्ट्रिक्ट लॉकडाउन्स वहां पर नहीं थे और वहां पर शहरों में कई फैसिलिटीज उपलब्ध थी, कई सारे पब्लिक फंक्शंस भी वहां पर चल रहे थे फरवरी मार्च के महीने में, तो इसीलिए ये सारे शहर टॉप पर आ गए हैं। और इनके हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो भी रेजिलिएंट थे, क्योंकि यहाँ पर देखो नंबर ऑफ केसेस कम थे। तो ये वाला फैक्टर तो मैं पर्सनली इतना बड़ा नहीं मानता हूँ, क्योंकि देखो यूरोप के शहरों के अंदर आबादी ज़्यादा है, न्यूजीलैंड जैसा देश है, न्यूजीलैंड की तो कुल आबादी ही पचास लाख है, तो बहुत ही कम आबादी है, तो वहां पर हेल्थ केयर पर इतना स्ट्रेन नहीं आया जितना यूरोप में या फिर एशिया के अन्य देशों में आया था। वैसे कोविड नाइनटीन को रोकने के लिए न्यूजीलैंड की तो हर तरफ तारीफ हो रही है। एक दूसरी रैंकिंग है जिसमें देशों को आंका गया है कि कितने इफेक्टिवली उन्होंने कोविड नाइनटीन से निपटा है, तो उसमें नंबर वन पर न्यूजीलैंड है और सबसे खराब है ब्राजील। ठीक है, तो Brazil is at the last place and number one is New Zealand. इस साल की लिस्ट में सबसे बड़ी छलांग लगाने वाला शहर रहा है होनोलुलु। होनोलुलु जो है हवाई का कैपिटल है। हवाई एक द्वीप समूह है और यूएसए का एक राज्य है। It is one of the 50 states of United States, लेकिन ये पैसिफिक ओशन के बीच में स्थित एक द्वीप समूह है। तो होनोलुलु शहर जो है ये 46 प्लेसेस की छलांग लगाकर 14वें स्थान पर आ गया है और इसके पीछे भी अगेन रीजन ये है, आइलैंड है, इन्होंने कोविड नाइनटीन को काफी इफेक्टिवली कंट्रोल कर लिया था और रैपिड वैक्सीन रोल आउट किया है, तो वहां पर पूरी आबादी को जल्द से जल्द वैक्सीनेट कर दिया गया। अब यहां पर एक बात काफी इंटरेस्टिंग रही कि ये सर्वे हुआ था फरवरी मार्च में, उसके बाद कई शहर जो इस लिस्ट में टॉप पर हैं वहां पर कोविड नाइनटीन के केसेस बढ़ रहे हैं, जैसे कि मेलबर्न और टोक्यो। टोक्यो में तो इतने केसेस आ रहे हैं कि अब फिर से वहां पर लोकल लोग कह रहे हैं कि आप ओलंपिक्स मत करवाइए। तो टोक्यो, मेलबर्न जैसे सिटीज यहां पर कोविड बढ़ रहा है, तो इसका मतलब यही है, आप समझिए कि अगर 2-3 महीने केसेस कम हो जाते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि भविष्य में फिर से केस आ नहीं सकते हैं। ये शहरों का एग्जाम्पल हमें यही बताता है। लेकिन दूसरी ओर यूरोपियन और नॉर्थ अमेरिकन सिटीज के अंदर इस तरह का इंक्रीज नहीं देखा गया है केसेस में, और वहां पर वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है। यूएस में तो खास करके बहुत एग्रेसिवली वैक्सीनेशन कैंपेन चल रहा है, जिसके कारण ज्यादातर शहर अब ओपन हो चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने अभी तक अपने इंटरनेशनल बॉर्डर्स को ट्रैवलर्स के लिए नहीं खोला है, और ऐसे में जो अगले साल की रैंकिंग होगी उसमें शायद इस बात का इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि आप अपने शहर को हमेशा बंद नहीं रख सकते, आपको लोगों का आना जाना अलाउ करना पड़ेगा। अगर आप उसको हमेशा बंद रखोगे तो फिर वो मोस्ट लिवेबल सिटी रह ही नहीं सकता है। अगर हम कॉन्टिनेंट्स को कंपेयर करें तो एशिया में दो तरह की तस्वीर देखने को मिलती है। एक तरफ एशिया में बहुत अच्छे अच्छे शहर है रहने के लिए, जैसे कि ताइपे, सिंगापुर, इनकी रैंकिंग काफी अच्छी है। दूसरी ओर जो सबसे खराब शहर है वो भी एशिया में है, क्योंकि देखो एशिया कॉन्टिनेंट बहुत बड़ा है, तो जैसे डमास्कस जो लीस्ट लिवेबल सिटी है वो भी एशिया में है, और ढाका जैसे शहर हैं वो भी सब एशिया के हैं, लेकिन दूसरी तरफ ताइपे और सिंगापुर जैसे शहर भी हैं। तो एशिया में थोड़ी डाइकोटॉमी देखने को मिलती है। ओवरऑल अगर आप एवरेज देखो तो नॉर्थ अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप के जो शहर हैं वो एशिया से काफी ऊपर है रैंकिंग में। एशिया में ये विरोधाभास देखने को मिलता है कि कुछ टॉप सिटीज भी यहाँ पर हैं और कुछ नीचे आने वाले सिटीज रैंकिंग में, जैसे कि कराची, ढाका, पोर्ट मोरेस्बी, ये भी एशिया में ही आते हैं। अब एक इसी प्रकार का इंडेक्स भारत सरकार ने भी लॉन्च किया था मार्च 2021 में, इसका नाम है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स, और इस रैंकिंग में बेंगलुरु नंबर 1 सिटी आया था। अब लेकिन यहां पर क्या है कि दो तरह से रैंकिंग करी गई थी, एक ऐसे शहर जो 1 मिलियन से ज्यादा है उनकी आबादी, यानी 10 लाख से ऊपर है, और कुछ ऐसे शहर जिनकी 10 लाख से कम आबादी है। तो जो छोटे शहर हैं उनमें शिमला नंबर 1 पर था, और जो बड़े शहर हैं उनमें बेंगलुरु नंबर 1 पर था, पुणे 2, अहमदाबाद 3। तो ये टॉप 3 सिटीज हमेशा याद रखा करो, ये काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। बेंगलुरु, पुणे और अहमदाबाद ये टॉप 3 सिटीज हैं, और छोटे शहरों में शिमला, भुवनेश्वर और सिलवासा ये टॉप 3 सिटीज थे। ये रैंकिंग जारी करी गई थी ministry of housing and urban affairs के द्वारा, और यहां पर दो तरह के रैंकिंग्स थी, एक था ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स और दूसरा था म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स। तो Bengaluru ease of living index में टॉप पर था और इंदौर एमपीआई में म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में टॉप पर था। आपको पता ही होगा इंदौर लगभग हमेशा स्वच्छता रैंकिंग्स में भी नंबर 1 पर रहता है, तो यहां पर म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में भी इसकी रैंक नंबर 1 थी। ये रिपोर्ट तैयार करी गई थी इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस के द्वारा, लेकिन ओवरऑल जो क्राइटेरिया है, जो फ्रेमवर्क है, वो पूरा MOHUA ने सेट किया था।
तो यहाँ पर दो कैटेगरी थी, मैं आपको बता चुका हूँ, मिलियन प्लस सिटीज और मिलियन यानी 10 लाख से कम आबादी वाले शहर, और इनकी ये रैंकिंग्स थी टॉप की। म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंदौर, सूरत, भोपाल टॉप थ्री पर थे, और जो छोटे शहर है जिनकी आबादी 10 लाख से कम है उनमें न्यू दिल्ली, तिरुपति और गांधीनगर है। अब ये मत कहना कि दिल्ली की आबादी तो डेढ़ दो करोड़ है, देखो ये न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की बात हो रही है, ठीक है। न्यू दिल्ली ये वो वाला इलाका है जो लुटियंस जोन जिसको कहते हैं, जहां पर पार्लियामेंट है, जहां पर सारे मंत्री मंत्री लोगों के आवास हैं, ये वो सेंट्रल एरिया है दिल्ली का, वो एक अलग म्यूनिसिपैलिटी है, it is called the New Delhi Municipal Corporation NDMC। बाकी पूरा दिल्ली शहर जो है वो अलग म्यूनिसिपैलिटी के द्वारा गवर्न किया जाता है। तो ये जो केवल एनडीएमसी वाला एरिया है ये नंबर वन पे आया था। आपको इस लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप इन दोनों टेलीग्राम चैनल से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप भारत के बेस्ट टीचर्स के द्वारा ऑनलाइन लाइव क्लासेस में पढ़ना चाहते हैं तो आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। प्लस में आपको लाइव क्लास, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज और वीकली टेस्ट जैसे बेनिफिट मिल रहे हैं। आइकॉनिक में इसके उपरांत आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी एक मेंटोर के द्वारा, और इन सभी कोर्सेज में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड यूज करते हैं। लेकिन अभी एक स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों का जो कंबाइंड कोर्स है, यानी जो आपकी हंड्रेड परसेंट तैयारी करवा देगा UPSC सिविल सर्विसेज एग्जाम की, वो कोर्स अभी थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट पर मिल रहा है। तो यहाँ पर ये जो प्राइसेस लिखी हुई हैं आपको ये भी पे नहीं करनी है। If you use the code Mahipal you will get ten percent discount even on these prices. तो आपको एक साल का अगर कोर्स है, for example GS plus optional का वन ईयर कोर्स आप लेते हैं तो वो आपको फिफ्टी सेवन थाउजेंड नहीं बल्कि fifty one thousand seven hundred fifty rupees का पड़ेगा। तो इसमें आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी। ये ऑफर अभी केवल वन ईयर या टू ईयर वाले सब्सक्रिप्शन पर वैलिड है, और 16 जून से पहले अगर आप ये कोर्स लेते हैं तो आपको वैलिडिटी मेंस 2022 या मेंस 2023 तक मिलेगी। इसका फायदा ये होगा कि आपको अगर रिवीजन करना है, कोई सब्जेक्ट आपका कमजोर रहता है तो आप उसकी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, रिवीजन बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये फायदा आपको केवल 16 जून तक अभी मिलेगा कि आपको ऑलमोस्ट डेढ़ साल की वैलिडिटी मिल जाएगी एक साल के प्राइस पर। और दूसरे एग्जिस्टिंग बेनिफिट्स तो हैं ही, जैसे कि आपको बुक्स का सेट पूरा फ्री मिलेगा, इसके साथ प्रिंटेड मटेरियल नोट्स और ईएमआई ऑप्शन पर भी ये कोर्स अवेलेबल है। तो अगर आपको हर महीने एक छोटा अमाउंट पे करके ये कोर्स अवेल करना है तो इसके लिए आपको केवल डिस्क्रिप्शन में दिए इस लिंक पर क्लिक करना है, आपको अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स देनी है, हमारी टीम आपसे संपर्क करके आपको पूरा प्रोसेस बता देंगे। इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई प्रोसेसिंग फी नहीं है, it's a very simple process. Just log on to this link and fill out your information. Subscription लेते ही आप बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में आपकी तैयारी करवाई जाएगी। एक स्पेशल बैच बन रहा है जिसमें वन ऑन वन मेंटरिंग करी जाएगी टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। इसमें आपको ज्वाइन करना है तो इसमें लिमिटेड सीट्स है, इसका लिंक भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीन फ्री टेस्ट सीरीज है, इनको ज्वाइन कीजिए, इनका फायदा उठाइए। तेरह जून को यानी रविवार को आ रहा है सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप। इसमें अगर आप टॉप फिफ्टी में रैंक लेकर आ गए तो आपको भारत के बेस्ट आईएएस ऑफिसर से पर्सनल गाइडेंस मिलेगी और उसके अलावा ढेर सारे प्राइजेज हैं जीतने के लिए और scholarships भी है Unacademy की तरफ से। SSC, bank, railway, state PCS exams के लिए भी कोर्सेज अवेलेबल हैं। Do check out the Unacademy app और द वेबसाइट, और इन सभी कोर्सेज पर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड को यूज करते हैं। Thank you very much for watching this and please do subscribe to Pathfinder.